नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अवनीश उपाध्याय। आज हम बात करेंगे डेंगू फीवर के बारे में। इसे दंडक ज्वर, शूलास्थि ज्वर, साप्ताहिक ज्वर, डेंडी फीवर आदि विभिन्न नामों से जाना जाता है। यह एक तीव्र संक्रामक रोग है जो उष्णकटिबंध के देशों में व्यापक रूप से फैलता है। हमारे भारतवर्ष में भी एक महामारी के रूप में यह प्रकट होता है। इसकी उत्पत्ति का प्रमुख कारण एक वायरस होता है जो एडीज एजिप्टाई मादा मच्छर के काटने से फैलता है। आयुर्वेद की दृष्टि से यह एक प्रकार का वात प्रधान सन्निपात ज्वर होता है। आइए आज इसी दंडक ज्वर के बारे में बात करते हैं। उससे पहले आप सभी दोस्तों से निवेदन है कि आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जो लोग इस चैनल पर नए हैं उनसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आगे आने वाली वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। डेंगू फीवर अचानक रोगी में प्रकट होता है और शरीर का तापमान 102 डिग्री फ़ारेनहाइट से 105 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाता है। रोग के शुरू होने से पूर्व पहले दो दिन तक बेचैनी और सिर में तेज दर्द होता है। हाथ या पैर की किसी उंगली या पूरे हाथ अथवा जांघ में दर्द होता है। कमर दर्द, सर दर्द, हाथ पैरों में दर्द होता है। चेहरा लाल होने लगता है। गले में जलन, आंखों से आंसू बहना, लाल होना, खाने के प्रति अरुचि, उल्टी आना, नींद न आना इत्यादि लक्षण मिलते हैं। डेंगू बुखार में प्लेटलेट्स का स्तर बहुत तेज़ी से नीचे गिरता है, जिसके कारण शरीर में कमजोरी हो जाती है और जोड़ों में दर्द कई महीनों तक बना रहता है। तीन चार दिन बाद ज्वर उतरकर सामान्य हो जाता है, परंतु 24 से बहत्तर घंटे तक रोगी स्वस्थ रहने के बाद उसे पुनः उपरोक्त लक्षण प्रकट होने लगते हैं। उसकी उग्रता प्रथम वेग की अपेक्षा कुछ कम होती है और हाथ पैरों के पृष्ठभाग या कोहनी घुटनों पर लाल रंग के चकत्ते निकलते हैं। आगे चलकर यह मुख और कमर तक फैल सकता है। इस रोग में रक्त स्राव की प्रवृत्ति भी देखी जाती है। नकसीर फूटना, आमाशय तथा अन्य क्षेत्रों से अथवा श्लेष्म कला से रक्तस्राव हो सकता है। महिलाओं में आर्तवस्राव तथा गर्भवती स्त्रियों को गर्भपात की संभावना भी बनी रहती है।
इस रोग से बचने के उपायों की बात करें तो इस रोग में प्रतिषेधात्मक चिकित्सा का बहुत महत्व है। इसके लिए मच्छर उत्पन्न न होने पाएँ ऐसे उपाय करने चाहिए। आबादी के पास गड्ढे को मिट्टी से पाटना, पास खड़े झाड़ झंखाड़ तथा कूड़ा कट, कूड़ा करकट, मैला इत्यादि की सफाई करते रहें। साथ ही जब डेंगू का विषाणु मानव शरीर में उपस्थित रहे तो उसे मच्छरदानी के अंदर रखना चाहिए ताकि मच्छर उसका रक्त चूषण करके रोग के संवाहक ना बन पाए। मच्छरनाशक क्रीम, तेल इत्यादि का प्रयोग भी करना चाहिए ताकि मच्छर स्वस्थ व्यक्ति से दूर रहे। डेंगू फीवर के इलाज की बात करें तो अभी तक डेंगू फीवर की कोई विशिष्ट चिकित्सा एलोपैथिक में उपलब्ध नहीं है। केवल दोषानुसार या लक्षणानुसार चिकित्सा करते हैं। दर्द बंद करने के लिए एस्प्रिन का प्रयोग नहीं करना चाहिए, इससे रक्तस्राव का भय बना रहता है। स्टेरॉइड्स तथा एंटीवायरल औषधि भी इसमें अप्रभावी रहती है। मृदु प्रकार का रोग सामान्यतः तीन चार दिन में स्वयं ठीक हो जाता है। रोग के गंभीर होने पर गुड़ुच्यादि क्वाथ, गुड़ुची जो होता है वो आप सभी लोग जानते हैं, इस समय लगभग सभी लोग गिलोय का प्रयोग करते हैं। तो गुड़ुच्यादि क्वाथ की 10 ग्राम मात्रा चार कप पानी में पकाएं। एक चौथाई शेष रहने पर छानकर सुबह और शाम को नियमित रूप से इसको लेना चाहिए। साथ ही सौंठ का चूर्ण भी देने से अत्यंत लाभ मिलता है। इससे पाचन में सहायता मिलती है, आम का पाचन होता है और विभिन्न प्रकार के गले आदि रोगों को भी ये ठीक करता है। ज्वर ज़्यादा होने पर तापमान कम करने के लिए बर्फ़ के पानी की पट्टी अथवा आइस कैप माथे पर रख सकते हैं और तापमान 101 फ़ारेनहाइट आ जाने पर शीतोपचार यानी पट्टी रखना बंद कर देना चाहिए। बार बार प्यास लगने पर मोथा, पित्त पापड़ा, खस, लाल चंदन, सुगंध बाला अथवा सौंठ की पाँच पाँच ग्राम की मात्रा लेकर पाँच लीटर पानी में पकाते हैं तथा आधा शेष रहने पर छानकर गुनगुना करके अथवा ठंडा करके इसे रोगी को बार बार थोड़ा थोड़ा करके पिलाते हैं।
तुलसी के पत्ते को गर्म पानी में उबालकर छानकर रोगी को पीने को देते हैं। पपीते की पत्तियाँ डेंगू के बुखार के लिए सबसे असरकारी दवा मानी जाती है, जिससे प्लेटलेट्स की मात्रा तेज़ी से बढ़ती है। काली मिर्च, नारियल पानी, मेथी के पत्ते, हल्दी, गिलोय की असरदार दवा के रूप में काम करता है। गिलोय का आयुर्वेद में बहुत महत्व है। यह मेटाबॉलिक रेट बढ़ाने के साथ प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है और शरीर को इन्फेक्शन से बचाने में मदद करता है। आयुर्वेदिक औषधियों की बात करें तो इसमें हिंगुलेश्वर रस, सौभाग्य बटी, संजीवनी बटी, त्रिभुवन कीर्ति रस, गोदंती भस्म, स्वर्ण बसंत मालती रस, नेत्रोदय पंचसखा चूर्ण का प्रयोग किसी कुशल आयुर्वेदिक चिकित्सक की सलाह पर किया जा सकता है। इस रोग में पथ्य अपथ्य की बात करें तो क्या चीज़ खानी चाहिए, क्या नहीं खानी चाहिए, तो इस रोग की अवस्था में अत्यधिक आराम करना चाहिए। उपवास यानी कि अगर भोजन ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। गाय का दूध, बकरी का दूध, सेब, पपीता, अनानास, लौकी, तोरी, परवल आदि का सेवन लाभप्रद होता है। बासी खाना, दही, गुड़, तेल, खटाई, मिर्च आदि का सेवन हानिकारक होता है। रोग की अवस्था में स्नान ना कराकर गर्म पानी के गीले तौलिए से शरीर को पोंछना ज़्यादा बेहतर होता है। इस प्रकार इन उपायों से हम डेंगू फीवर से प्रथम तो अपनी रक्षा कर सकते हैं, बच सकते हैं उससे होने से। अगर हो जाता है तो सामान्य घरेलू उपायों से और आयुर्वेदिक चिकित्सा से हम पूर्ण रूप से स्वस्थ हो सकते हैं। धन्यवाद।